दोस्तो नमस्कार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक ने व्लोग में अभी बच चुके हैं दो पाहर के लगभाग धाई और ये दोनों आ चुके हैं स्कूल से वापस घर और सुरू कर दिया है ये दोनों मुझे तो तुम ही दिखाई दे रहो है और एक तीसरा घर में धेर सारी पॉलिथीन से है तो उनको साफ करके खट्की कर रही है और मुझे आ चुका है एक काम याद है ना बहुत सारे काम कर लिए हैं स्कूल से आ गया हूं और थोड़ी बहुत पढ़ाई भी कर लिए उसके बाद काम याद या रहा है कि हम कल लेकर के आया थे जो नरसरी से बहुत सारे बीज जो की सबजियों के बीज है और हमको सबजिया लगाना है तो हम सबजियों के बीज लगाने के लिए पहले मैं सोच रहा हूं कि हमारे पास हैं डिस्पोजल जो पानी पीने के लिए डिस्पोजल होता है वो डिस्पोजल है रखे हुए उन डिस् उब जाएंगे और उगने तक का हमको खयाल ज्यादा रखना पड़ेगा क्यों हमारे नजर भी रहे उग आया है कितने दिन का हो गया यह ठीक है तो सबसे पहले तो मुझे चाहिए डिस्कोजल तो उपर मिलेंगे उपर है डिस्कोजल और फिर आपको चाहिए मिट्टी मिट् सिट इंगआ खेंग के पानी और ममिल आ रही है डिस्कोजल निकाल कर के और में मिट्टी लेका ता हूं किसी एक बड़े से बड़े सी बाल्ती ले जाता हूं मिट्टी लेने के लिए ओके तो दोस्तों में ले आया हूं मिट्टी साइड़ वाले प्लोट्स से खुरेद अब ये बहुत सारे यहां से बरतन वरतन भी ऊपर रखने जा रहे हैं उसके बाद डिस्पोजल लाएंगे और ये भी अब भाग भाग करके जा रहे हैं ये पानी लेने के लिए अब ये चोटा साथ बहुत लेले ना बैटा एक काम करता बहुत बाहरी बाल डागे तो सहीं उसमें से निकालेंगे नल में से नल में से सीधे डाइरेक्ट डाल देंगे मुझेल के लिए तो मित्टी मेरे साथ बंखने लगना मुझे और वह साब के दर गया और वह साब क्योंकि उस चड़ी नहीं पेहने थी और बन्यान नहीं पेहने ते उसने इसलिए आप बन्यान के वह उस्था कर रहा है जो पानी देना ने जो जो उगेगा भी नहीं अच्छा दिन पर पानी देना नहीं एक एक दिन में एक बार थोड़ा सा पानी देना थीख है तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर मेरमनेख मिट्ट्टीक कंदी कर ली है और कुछ दोनएटॉटे मिले पानी वाले मिले नहीं कहीं पर थे नहीं हमारे ध्यान मेंँ नहीं मिलेंग हैं और लेकिन इनको मिलेे नहीं और यह इंको बढ में बड़ेगे बीज टॉप इख्टे ओगए हैं यहां पर हें हमारे पास मिट्टी मिट्टी अब इनमें डालते हैं हम ठोड़ी चलो डाल दो मिट्टी के लिए सबी थोड़ी ठोड़ी एपinski के लिए कंदर सभी दोनों में , भाया तुम भी यह बीज रखत से पहले कि दोनों में मिट्टी डाल देते हैं और हम दोनों डाल देते हैं तुम ठीर भीज हजाना फिक है अभी है फिर बीज लेका है पूर थाप हमारा केमरा पकड़ लो कि हम काम कर सकें तो अब हमने सारे दोनों में भर ली है मिटी और यह रहे निकुंज के पास सारे बीज भीया एक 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 पॉलिफिन खोलना है और उसमें से दो दो बीज निकालना है सिर्फ एक तरह के दो बीज लगाएंगा ठीक है निकाल लो इसमें से एक एक तरह के दो बीज यह लो यह पकड़ो आप दो बीज सारे तू रख ल भले और दो बिज निकाल उसमें से और ओर मुझे दे ला। है ये निकुिन को बहुत ज्यादा है ऊही तो'llा ये बताओ ये क्या निधा में लगा दूगा तो इसको लगाने केलिए हम एक काम करते हैं। ऐसे हम रख देते हैं यह रखा मैंने इहां पर बीज और उस पर डाल देते हैं थोड़ी सी मिती ठीक है यह लिया मेरे दूसरा वाला अब याद भी रखना है कि किस में किस में लगा दे उनको साइड में साइड में रखते चले जाएंगे यह रूख जा यह पेक कर दिया इसको भी और अब यह दो रख देते हैं इधर धर में ताकि यह एकदम अलग रहे कि इसमें तो बीज लगे होए ठीक यह बाकि अलग है अगले दो दू यह है मुझे लगता है यह कुछ लगता है यह कुछ लगता है यह लोकी के हो गए जाए करें लेके तो इसे खुरदरे खुरदरे आते हैं चलो आब जब उगेंगे तभी पता चलेगा कि कौन से किस के है हमको तो यह बीज देच पता ही ने चल रहा है कि कौन से बीज किस के मुझे लग रहा है यह कदू है और बीच लगाना हो चुका है और यह बेसवरी से इनाजार कर रहा है कि मैं दूंगा पानी इसमें भी लगाया ना मैं तो इसको भी इधर लग रहाएं इतने सारे 1 2 3 4 5 6 6 12 और 15 है ने 12 और 5 कितने होगे 17 है 17 टोटल है हमारे पास है ना तो चलो अब इनको ले चलेंगे हम उपर क्योंकि यहां तो जगह उतनी है नहीं पोर्च के अंदर उपर रख देते हैं ताकि जो हमारा बालकनी है उसमें जगह है और उसमें आराम से थोड़ भी आती है थोड़ी गर्मी भी उनको मिल सकती है तुम क्या करोगे हमने ना बीज लगा दिया ओके चलो उपर ले जाकर के उपर रखते हैं पहले उसके बाद इनको पानी देंगे तुम मिट्टी से खेलोगे बाकी मिट्टी से इसे क्या बनाओगे लग्टू कुछ नहीं करना है यहां पर घंदा और थीखे ठीखे चलो पहले इनको ले तो चलो उपर यहां पर आपको निम डालाने ठीक है जो खेल लेना इदर बाहर रखे उठाओ दो धवर दो जो उठाओ और ऊपर ले चलो एक गीरा मत देना इतने सारे एक साथ उठा लिए चलो तो निकुझ एक उठाके ले चलेगा दीदी दो उठाके ले चलेगी अराम से निकुझ गिर ना रहा था ये दो डिस्पूजल और उसके हाथ से गिर गया उसको भी लग गई कहा लगी बताओ यहां पर उसको लग गई वो यहां से ठोकर खा करके गिर गया कोई बात नी स्ट् हैं तो उसकी ममी अब यू उठा रहे हैं वापस उसके अंदर से बीजी फुन्ट के लगाए जा रहे हैं और इधर देखो सारे इंहां से वहां तक डिस्कोजल हमने जमा दिये हैं अब इन में हम डाल देंगे पानी फिर कुछी दिनों के बाद यह उगाएंगे लगभग ये मान के चलो कि आठ दिन लगेंगे उनको उगने में निकुझ निकुझ आठ दिन लगेंगे उनको उगने में तब तक रास्ता देखना यह बहुत बढ़िया है और क्या अच्छी जो चलती हो वो ले लो उसको धोलो एक बार और उसमें पानी भर ला ताकि यहां पर फिर हम डाल देंगे पानी उनके उपर स्प्रिंकल करेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा हाँ यह लग गए तुझे ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो दोस्तों यह आ गए हमारे पास स्प्रिंकल वाला एक कोलीन का पहले से बॉटल रखा वा था अब यहां पर इसको मैं इस तरह से बॉटल स्प्रे कर रहा हूं लेकिन मुझे लगता है एक बार थोड़ा पानी ज्या काम में आएगा बाद में काम में एक बार तो इसमें ठोड़ा सा पानी ज्यादा हमको डालने पड़ेगा इस प्रिंकल से काम अतना चलने वाला नहीं है ठीक है ढाल देते हैं सब्हेत तो दोस्तों हमने अब इन में सभी दोने पानी डाल दिया है और उनको थोड़ा थोड़ा सा दबा भी दिया है और अब इनकी आप प्रोग्रेस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और अगले वीडियो को आप देखते रहे ताके आपको इन सबजियां होती है वो खाना बहुत जरूरी है क्योंकि आज कल जो मार्केट में सबजी आ रही है काफी सारी पेस्टिसाइट्स दवाईयां जो यूज होती है जो हमारे स्वास्ति के लिए डेफिनेटली हानिका रखें तो आप भी इस तरह का कर सकते हैं चलिए तो इस व्लॉ सब्सक्राइब करें